हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर मन्पिड यूपी ऐसी कंसेट क्लासीज में स्वागत करती हूँ अभी तक जो हम स्टडी कर रहे थे वो हम सेल के रिगार्डिंग डिसकेशन कर रहे थे कि सेल क्या होता है, क्या रोल है, क्या इंपॉर्टरंस है सेल की हमारी बोडी में जितने भी आप और्गनिजम देख रहे हूँ, चाहे चोटे चोटा बेक्टीरिय है, चाहे कोई बड़े से बड़ा एनिमल है, लाइक एलिफेंट सब जितने भी और्गनिजम सब की जो बोडी है, वो सेल से बनती है अब जो सेल है उसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक होते हैं यूकरियोटिक और एक होते हैं प्रोकरियोटिक यो यूकरियोटिक और प्रोकरियोटिक में क्या डिफरेंस है, ये देख लेते हैं और फिर हम आगे जाके cell organalis के बारे में discussion करेंगे जो preocreatic cells हैं ये primitive organisms अब primitive organism कौन से हैं जब life start हुई थी अर्थ में अर्थ पे जब life start हुई थी जब अर्थ पे life start हुई थी तब जो organism present थे human beings तो ऐसे directly नहीं आये ना human beings तो जो दूसरे organism है उनसे evolve हुई है evolve हुई जिसको हम human evolution बोलते हैं उसको हम discussion करेंगे anthropology में one by one लेकिन हमें यहां में primitive का मतलब समझना चाहिए जो पुराने organism थे जब life start हुई थी जब पहले क्या थे पहले bacteria थे बेक्टीरिया के बाद फिर छोटे छोटे दूसरे animals आये हैं और बाद में mammals आये हैं और mammals में जो primate order है जिसमें human beings आते हैं वो बहुत ही advanced stage में आये हैं तो जो उनमें जैसे खाना जाता है उसमें पता नहीं कितने सारे bacteria है और वो सारे bacteria harmful नहीं होते कुछ bacteria हमारी body के लिए useful भी होते हैं तो वो important है लेकिन कुछ bacteria बहुत सारी diseases करते हैं तो उससे क्या होती है उससे human beings के लिए काफी जादा नुक्सान होता है उन बक्टीरिया से तो बक्टीरिया बहुत ही primitive organism है और जो primitive organism में जो cell होते हैं उनको proec زेल भोते हैं अब जो primitive organism में ये preocry Etsy होते हैं ये जो cell होते हैं ये eukery Arts मतलब हम जो mammals हैं जो animals हैं, जो multicellular organism हैं जो advanced organism है multicellular इनसे काफी डिफ्रेंस है क्या डिफ्रेंस है हम one by one study करते है यो प्रेयोक्रेयोर्स होते है इनका जो cell है बहुत ही simple होता है उसमें ज़्यादा complexity नहीं होते है इसमें कुछ ऐसी organalis नहीं है जो इस cell को complex करे simple simple से organalis होंगे इनकी cytoplasm भी simple सी होगी और nucleus भी simple साही होगा इनके उपर जो membrane होती है cell membrane eukaryote के अंदर भी होती है और preokaryote दोनों के अंदर ही उपर स्राउंड करती है cell membrane दोनों को ही स्राउंड करती है यह जो similarity होगी लेकिन जो preokaryotes है में जो bacteria वगरा है इनके उपर जो cell membrane है उसके उपर एक और covering होती है इसको हम cell wall बोलते है यह जो cell wall होती है यह बहुत ही क्या होती है rigid होती है rigid होती है और non living होती है यह जो cell wall है ठीक है लेकिन यह cell membrane क्या है यह क्या है living है यह cell wall क्यों होती है bacteria वगरारा के cell के सराउंड में यूकि जो बिक्टीरिया अपनी प्रोटेक्शन नहीं कर सकते हैं और कई बार तो इनके यह एक ही सेल से बनते हैं और वो तो बहुत जादा प्रोन होगा किसी डिजीज के कारण कोई और्गनिजम अटेक ना कर दे तो इसलिए इनके सराउन में सेल वोल होती है ऐसा नहीं है कि सब प्रोक्रियोट्स के अंदर ही सेल वोल होती है कुछ जो यूक्रियोट्स है उनके सराउन भी सेल वोल होती है और जो इनका नुक्लेस है जो मैंने बोला था ना ये सेल है जैसे ये नुक्लेस है तो जो nucleus जो है, यहां पे जो букlase है। उनका जो nucleus होगा, उसके ओपर membrane नहीं होगी nucleus के ऐसे ही nucleus पड़ा होगा। कुछ membrane नहीं है। ऐसे पड़ा होगा, लेकिन जो eucalyauts है even उनका जो nucleus होगा, उसके surround में membrane में होगी। और कुछ और्गनेलिजर जो प्रेयोक्रियोट में नहीं होते हैं वो यूक्रियोट में होते हैं जैसे माइटोकॉंड्रिया, एंडोप्लाजम के रेटिकुलम उनमें होते हैं और राइबोजोम तो प्रोक्रियोट में भी होते हैं, यूक्रियोट में भी होते हैं कुछ जो और्गनेलिज़ वो similar है दोनों में और कुछ का ही difference है Inside E cell is a dense membrane bound structure called nucleus हमें पता है हर एक cell के अंदर एक जो ये cell है इसके अंदर ये क्या होती है? Nucleus होता है तो वही बात किये है कि Inside E cell is a dense membrane bound structure called nucleus इस nucleus के अंदर अब basically ये nucleus बनता कैसे है? ये किस से बनता है? Chromosome से बनता है और ketromosome की structure कैसी होती है? ऐसी होती है Chromosomes की होती है और ये जो kromosome है ये किस से बनते है? Genetic material से बनते हैं जिसको हम DNA बोलते हैं DNA की full form का है? Dioxy Ribonucleic Acid Dioxy Ribonucleic acid अब deoxyribonucleic acid नाम से clear है कि ये क्या होगा DNA क्या है acidic होता है तो ये acidic है तो जो nucleus होगा वो जो उसका material है जिससे वो बन रहा है वो acidic है इसके हम बाद में discussion करेंगे ये इसमें deoxyribonucleic acid में क्या क्या होता है इसमें sugar होती है, phosphate group होता है आ नुक्रमजम किस से बनते हैं, इसे बनते हैं, जो बित उकली हैं, जो पित इसके उकले हैंगे उकलिक सेल में जो नुकलेस होगा, जो नुकलेस होगा, इसकी अन्र क्या होगी इसके स्रावन में covering होगी तो nucleus eukaryotic cell में जो nucleus होगा उसकी covering होगी लेकिन यो preukaryotic cell है उसमें nucleus क्या होगा ये cell है तो nucleus ऐसे ही पड़ा होगा उसके उपर कोई covering नहीं होगी ये बहुत बढ़ा difference है लेकिन दोनों में आप देख रहे हैं इसमें भी और इस दोनों में क्या हो रही है कि दोनों में एक चीज़ कॉमन है cytoplasm तो cytoplasm दोनों में ही है तो इन बोथ preukaryotic and eukaryotic cell है semi-fluid matrix ये जो cytoplasm है ये क्या होगी semi-fluid होती है ठीक है थोड़ा सा fluid nature में होती है called cytoplasm occupied the volume of the cell the cytoplasm is the main arena of the cellular activities in both plant and animal cells और जितनी भी ये activities होती है ये जितनी भी cell के अंदर activities हो रही है cell के अंदर क्या क्या activities हो रही है DNA जो उसकी क्या हो रही है उसकी replication भी हो रही है और क्या हो रहे है protein बन रही है protein बन रही है और क्या होता है protein बनने के बार respiration भी तो हो रही है, Sel Respire भी तो कर रहा है respiration हो रही है, जो cellular respiration बोलते हैं, जिसको क्या बोलते है cellular respiration, वह भी हो रही है, तो वह सारी जो activities है, फिर excretion भी होती है, जो भी ऐसे कुछ product होगे, जो remove करने होगे, सैल से, जिनका waste होगा, जो भी स्क्रीट करना होगा वो भी activities हो रही है तो जितने भी activities हो रही है cell की वो किस में हो रही है Cytoplasm में हो रही है और बहुत सारे यही chemical reaction हो रहे हैं जिसके कान जो cell है वो living state में रहता है अगर यह chemical reactions ना हो तो cell जो है dead हो जाता है तो यह सारी activities important है cell को एक living form में रखने के लिए तो यह अब भी हमने और थोड़ा सा cell के बारे में किया था और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है अगर आपको इसमें कुछ आपको लग रहा है कि आपके लिए काफी beneficial है तो please